Hello dear learners, how are you? Hope so you are fine and doing well. So जैसा कि आपको पता है कि हमने आपको कल फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट करवा दिया था, जिसमें मैंने आपको कंप्यूटर क्या होता है, उसके बाद में इनपुट क्या होता है, प्रोसेसिंग चीज़ें क्या होती हैं, आउटपुट क्या होता है, डेटा क्या होता है, है ना, जैसे घर में आटा और मोबाइल में डाटा बहुत ज़रूरी है ना, ये सब चीज़ें बताई थी। क्यों ये तुरंत याद हो गया। अभी पचहत्तर बातें और बताई थी, वो पूछ लें तो नहीं याद होगा किसी को ना। चलो बताओ फटाफट से, कंप्यूटर किससे बन करके, कंप्यूटर किस शब्द से मिल करके बना हुआ है, अर्थात कंप्यूटर जो है किससे मिलकर के बना हुआ है ये बताओ, और जिससे मिलकर के बना है उसका हिंदी में मतलब क्या होता है। आपको ये दोनों चीज़ें फटाफट से लिख देनी है। तब तक हम आपको बता देते हैं कि आप हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। और उसके बाद में आप एक ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, M A N I S H S A H A R, जहां पर आपको सारा D.El.Ed का कंटेंट मिल जाएगा। उसके अलावा आप सर्च कर सकते हैं यही हर जगह, जहां पर आपको इसके बाद में ट्विटर अकाउंट, इंस्टाग्राम अकाउंट भी सब जगह मिल जाएंगे, ठीक है। और बाकी आपको बता देते हैं कि आज हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं कंप्यूटर का विकास, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है। सो ध्यान से एकदम समझिएगा, और जहां ना समझ में आए आप हमसे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, तो कल की क्लास लेने से पहले हम उसका आपका रिवीजन करवा देंगे। सबसे पहले देखो, हम लोग बुकिश लैंग्वेज भी पढ़ेंगे, उसके बाद में हम आपको अपने कुछ एग्जाम्पल्स के थ्रू समझाएंगे। होप सो कि आपको कल की तरह आज भी समझ में आएगा। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट मेरी ये है कि आप लोग सेशन को लाइक कर दिया करिए, और जब क्लास फिनिश हो जाया करे तो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर दिया करिए, ठीक है। देखो क्या लिखा है कि कंप्यूटर एक ऐसी मानव निर्मित मशीन है जिसने हमारे काम करने, रहने, खेलने इत्यादि सभी के तरीके में परिवर्तन कर दिया है। इसने हमारे जीवन के हर पहलू को किसी न किसी तरह से छुआ है। यह अविश्वसनीय आविष्कार ही कंप्यूटर है। पिछले लगभग चार दशकों में इसने हमारे समाज के रहन सहन, काम करने के तरीके को बदल डाला है। यह लकड़ी के एबेकस से शुरू होकर नवीनतम उच्च गति माइक्रो प्रोसेसर में परिवर्तित हो गया। सबसे पहले देखो, है तो ये एक आर्टिफिशियल डिवाइस, क्या कहा मैंने, कंप्यूटर है तो एक आर्टिफिशियल डिवाइस और मैन मेड डिवाइस, लेकिन आज अगर आप देखो तो इसका कहीं ना कहीं ह्यूमन बीइंग से भी ज़्यादा रोल होने लगा है हर एक सेक्टर में। आप किसी भी सेक्टर की बात कर लो, वहाँ आपको कंप्यूटर जरूर मिलेगा। कहीं ना कहीं कोई भी चीज़ें मतलब कंप्यूटर के बिना है ही नहीं। अब देख लो कैसे शुरू हुआ था ये, सबसे पहले एबेकस, एबेकस से शुरू हुआ था और आज ये माइक्रो प्रोसेसर तक पहुंच चुका है। आइए देखते हैं कि और क्या। एबेकस, पहली बात तो देखो आप लोगों ने ऐसे हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर के अंतर्गत में हम लोग सबसे पहले पढ़ेंगे एबेकस क्या होता है। देखो ऐसा एबेकस ऐसा दिखता था, देखो इसका यूज हम लोग करते थे कैलकुलेशन के लिए, ऐसा होता था एबेकस। देख लिया। अगर सुनो मेरी बात, अगर आपका पेपर आ रहा है उसमें ऐसी चीज़ें कुछ पूछी जा रही हैं, तो अगर आप डायग्राम के साथ में चीज़ों को समझाएंगे, सुन लो मेरी बात सभी ध्यान से, कि अगर आप डायग्राम के साथ चीज़ों को समझाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा नंबर मिलने के चांसेस हैं। सो जो भी डायग्राम्स है वो आप बना के एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा, चाहे आपका एबेकस हो चाहे माउस हो, है ना, ये सब चीज़ें डिवाइस जरूर बना के प्रैक्टिस कर लेना। कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है कि एक छोटा सा डायग्राम बनाने में कुछ नहीं करना होता। तो लो माउस बन गया, एक ऐसे वायर निकाल दो, बस हो गया, है ना। देखो सबसे पहले समझो कि एबेकस है क्या, कि प्राचीन समय में गणना के लिए यानी कैलकुलेशन के लिए एबेकस का प्रयोग किया जाता था। एबेकस क्या है? एक डिवाइस है, एक यंत्र है जिसे आप, जिसका उपयोग आंकिक गणना यानी अर्थमेटिक कैलकुलेशन के लिए किया जाता था। गणना तारों में पिरोए मोतियों के द्वारा किया जाता था। इसका आविष्कार कहाँ हुआ था? तो चीन में हुआ था। आपसे पूछा जा सकता है कि एबेकस का आविष्कार कहाँ हुआ था, तो चीन में हुआ था। या ये पूछा जा सकता है कि एबेकस का उपयोग किसमें किया जाता है, तो आप क्या बताओगे कि अर्थमेटिक कैलकुलेशन में किया जाता है। आई बात समझ में? उसके बाद में देखो क्या होता है दूसरा, उसके एबेकस के बाद में आया आपका पास्कल कैलकुलेटर। पास्कल कैलकुलेटर बोलो या आप इसको पास्कलाइन बोलो, जैसे ये दिख रहा है ना आपको, ये क्या है? पास्कल कैलकुलेटर है, या आप इसे पास्कलाइन भी बोल सकते हो। प्रथम गणना मशीन यानी मैकेनिकल कैलकुलेटर का निर्माण सन 1645 में फ्रांस के गणितज्ञ ब्लेज पास्कल ने किया था। अब देखो ब्लेज पास्कल इनका नाम ही था, इसीलिए इनके नाम पे ही इनकी डिवाइस का भी नाम रख दिया गया था। उस कैलकुलेटर में इंटरलॉकिंग गियर्स का उपयोग किया जाता था जो जीरो से नौ को संख्या को दर्शाता था। यह केवल जोड़ या घटाव करने में सक्षम था, अतः इसे एडिंग मशीन भी कहा गया। ठीक, उसके बाद में देखो एनालिटिकल इंजन क्या होता है, मतलब आप, आपसे ये पूछा जा सकता है कि एडिंग मशीन किसे क्या कहा गया। देखो ये छोटी छोटी चीजें हैं ना, इनको आपको अपनी मेमोरी में एकदम रटना ही पड़ेगा। क्या कहा मैंने? रटना, हाँ जी बिल्कुल रटना पड़ेगा। पास्कल कैलकुलेटर से तो आप याद रख लोगे कि इनकी खोज ब्लेज पास्कल ने की थी, कब की थी? तो 1645 में की थी। कहाँ के थे ये? तो फ्रांस के गणितज्ञ यानी फ्रांस के मैथमेटिशियन थे। और अगर आपसे ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि एडिंग मशीन के परिप्रेक्ष्य में किस डिवाइस का यूज होता था, आपके पास चार ऑप्शन होंगे तो आप बता सकते हैं कि पास्कलाइन कंप्यूटर का, सॉरी पास्कलाइन कैलकुलेटर का होता था। अब जरा समझो एनालिटिकल इंजन क्या होता है, यहाँ से शुरू होती है मेन कहानी। देखो एनालिटिकल इंजन सन 1801 में जोसेफ मैरी जैकवार्ड ने स्वचालित बुनाई मशीन यानी ऑटोमेटेड वीविंग लूम का निर्माण किया। इसमें धातु के प्लेट को छेद कर पंच किया गया था और जो कपड़े की बुनाई को नियंत्रित करने में सक्षम था। सन 1820 में एक अंग्रेज आविष्कारक यानी चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन तथा बाद में एनालिटिकल इंजन बनाया। चार्ल्स बेबेज ने कॉन्सेप्ट का उपयोग कर पहला कंप्यूटर प्रोटोटाइप का निर्माण किया। इस कारण चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जन्मदाता या फिर फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। ये फादर ऑफ कंप्यूटर वाला क्वेश्चन ना सिर्फ आपके D.El.Ed में, अपितु TET, C TET, super TET या भी कोई भी कंपटीशन एग्जाम या आपका ट्रिपल सी, ओ लेवल कुछ भी हो, कभी कभी पूछ दिया जाता है। इवन अगर आप कंप्यूटर पढ़ रहे हैं, कंप्यूटर की बुक पढ़ रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि who is the father of computer. So आपका आंसर क्या हो जाएगा, कंप्यूटर के फादर कौन थे, कंप्यूटर के जन्मदाता चार्ल्स बेबेज। दस साल के मेहनत के बावजूद पूर्णतः सफल नहीं हुए ये, लेकिन 1842 में लेडी लवलेस, क्या नाम था इनका, नाम आपको याद रखना होगा, लेडी लवलेस ने एक paper L F Menabrea on the analytical engine का इटालियन से अंग्रेजी में रूपांतरण किया। अगस्ता ही एक पहला डिमॉन्स्ट्रेशन प्रोग्राम लिखा और उनकी बाइनरी अर्थमेटिक, सुनो, बाइनरी अर्थमेटिक के योगदान को जॉन वॉन न्यूमैन ने आधुनिक कंप्यूटर के विकास के लिए प्रयोग, उपयोग किया। इसलिए अगस्ता को प्रथम प्रोग्रामर तथा बाइनरी प्रणाली का आविष्कारक कहा जाता है। अब मैम ये ये मैम बाइनरी प्रणाली क्या है, प्रथम प्रोग्रामर, मैम ये क्या आप नई नई बला का नाम ले रहे हो। अब सुनो मेरी बात, देखो बाइनरी का मतलब होता है, अब बहुत ध्यान से सुनना, अब हम आपको समझाने जा रहे हैं अपनी लैंग्वेज में। बाइनरी का मतलब होता है जीरो या वन। जो आपका कंप्यूटर है ना, जो आपका कंप्यूटर, वो क्या जानते, वन और जीरो ही समझता है। जैसे एक आपने कहावत सुनी होगी ना, खग जाने खगहिक भाषा, सुना है? खग जाने खगहिक भाषा का मतलब ये होता है कि जैसे एक कोई चिड़िया है, है ना, वो उसकी ही भाषा समझेगी, हम और आप अपनी ही लैंग्वेज समझेंगे। हम जो बोल रहे हैं वो कंप्यूटर नहीं समझ पाएगा। अरे मैम क्या बात कर रहे हो आप, कंप्यूटर हमारी बात समझ जाते तभी तो मैम हमको आउटपुट देता है। अरे भैया राजा, ऐसा नहीं होता है। फिर मैम कैसा होता है, आप तो कुछ भी पढ़ा रहे हो। देखो कुछ भी नहीं पढ़ा रहे हम आपको रियलिटी से आज एकदम रूबरू करवाने वाले। एक्चुअल में होता क्या है, जैसे आपने इधर से लिखा, मान लो इधर से लिखा कि कुछ भी, मान लो आपने इधर से लिखा इंजीनियर, तो कंप्यूटर उसको E N G I N double E R ना पढ़ करके उसको क्या पढ़ेगा, कुछ भी जीरो वन टू, है ना, जीरो नहीं जीरो, बाइनरी में केवल दो ही नंबर होते हैं, जीरो और वन, है ना, जीरो वन वन, तो उसको ये समझ में आएगा, उसका उसको वो समझ जाएगा कि इसका मतलब इंजीनियर होता है। सम, देखो कंप्यूटर में आपकी ऐसी प्रोग्रामिंग होती है कि वो जीरो और वन के अलावा कुछ नहीं समझ सकता है। यानी कि अब आप सोच रहे होंगे कि क्या मैम हम कंप्यूटर में जैसे गूगल में बोल देते हैं कि मेरा फेवरेट क्या है, तो, तो क्या गूगल मैम ये नहीं समझता? हाँ जी बिल्कुल ये नहीं समझता है वो। वो मेरा फेवरेट क्या है या ये वाला गाना लगा दो या इसका आंसर क्या होगा, वो हमारी इस बात को तुरंत कन्वर्ट करेगा। क्या कन्वर्ट करेगा? तो उसको कन्वर्ट करेगा बाइनरी में। बाइनरी में मैं मतलब ज़ीरो और वन की लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करेगा और उसके बाद में उसको समझेगा। तो फिर मैम आउटपुट वो कैसे हम लोगों की लैंग्वेज में दे देता है? अब आपके दिमाग में ऐसा प्रश्न आ रहा होगा। देखो आउटपुट भी वो जीरो और वन की ही भाषा में देता है, लेकिन उसको कन्वर्ट किया जा सकता है। और उसके बाद में अभी हम आपको पढ़ाएंगे कि असेंबलर क्या होता है। ये सब लोग क्या करते हैं, उसी डेटा को जीरो वन वन वाले जो आउटपुट मिलता है उसको कन्वर्ट करके हम लोगों की भाषा में उसको हम तक पहुंचाते हैं। सो इसका जो सबसे ज़्यादा कह सकते हैं कि जाएगा तो श्रेय किसको जाता है, तो लेडी अगस्ता को। क्यों? क्योंकि ये प्रथम प्रोग्रामर तथा बाइनरी प्रणाली के आविष्कारक इन्हीं को कहा जाता है। बात समझ में आ गया। अब इसी के साथ में देखो हरमैन हो हॉलर्थ और पंच कार्ड क्या था। देखो Herman Hollerith and punch card, सन 1880 में लगभग हॉलर्थ ने पंच कार्ड का निर्माण किया जो आज के कंप्यूटर कार्ड की तरह होता था। उन्होंने हॉलर्थ 80 कॉलम कोड और सेंसस टैबुलेटिंग मशीन टैबुलेटर का भी आविष्कार किया। जैसे ये आपको दिख रहा है ना, इसी का आविष्कार इन्होंने किया था। अब यहाँ से मेन कहानी आपकी पूरी शुरू होती है, तो यहाँ से आपको एकदम अच्छे से पढ़ना है, यहाँ से आपकी चीज़ें कुछ भी मिस नहीं होनी चाहिए, तो बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करना, ठीक है।
तो देखो सबसे पहला आपका प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था? इनियाक, यानी फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर आपका जो था इनियाक। आपसे पूछा जाएगा प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था, तो क्या जवाब दोगे? E N I A C. E N I से ए सी का सबसे पहले तो फुल फॉर्म देखो क्या होता है, क्या होता है बोलो। देखो electronic, E for electronic, here is N for numerical, है ना, I for integrated and calculator. क्या कहा मैंने? इनियाक का full form electronic numerical integrated, electronic numerical integrated and calculator. ठीक है, आप जरा समझो पूरी बात कि सन 1942 में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एच आइकन ने एक कंप्यूटर का निर्माण किया। यह कंप्यूटर मार्क आई आज के कंप्यूटर का प्रोटोटाइप था। सन 1946 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान इनियाक का निर्माण हुआ, जो प्रथम पूर्णतः इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। मतलब पूरी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था आपका? इनियाक था। और इसका निर्माण कब हुआ था? तो द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान हुआ था 1946 में। अब देखो जरा, इनियाक के बाद में आपका आया ईडीसैक। अब इसमें क्या है? स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट। ऐसे समझो जैसे कल हमने आपको एक पनीर की सब्जी का एग्जाम्पल लिया था ना। अब देखो कोई कोई क्या करता है, केवल पनीर फ्राई बना लेता है, कोई चिली पनीर बनाएगा, कोई शाही पनीर बनाएगा। अब आपको लगा अरे यार इन सबका टेस्ट बेकार है, चलो ऐसा करो पनीर टिक्का बनाते हैं। तो बस एक्चुअल में हुआ क्या कि धीरे धीरे कर करके कर करके जैसे एक पहले कंप्यूटर बन गया, अब उसके बाद में जब उसको यूज़ किया गया तो उसमें बहुत सी कमियां नजर आई। फिर क्या हुआ, फिर दूसरा कंप्यूटर बनाया गया। अब उनको लगा कि यार इसमें भी अभी ये कमी है, ये चीज़ यहाँ ना होकर के यहाँ होनी चाहिए, एक चीज़ ऐसे भी होनी चाहिए थी। तो फिर ये वाला वर्जन क्या हो गया, पुराना हो गया, फिर नया वर्जन आ गया। अब देखते हो ना, जैसे जैसे कोरोना का रोज नया वर्जन आ रहा है ना, पहले कोरोना आया, फिर डेल्टा, अभी ओमिक्रॉन चल रहा है। तो ऐसे ही कंप्यूटर में भी आपके दिन प्रतिदिन यानी यूज करने के पश्चात में नए नए वर्जन बनते गए। ठीक, तो उसके बाद में जब इनियाक के बाद में बना तो क्या बना, स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट, यानी ई डी एस ए की। ई डी एस ए के फुल फॉर्म क्या होगा आपका, stored program concept, E D S A C. Stored program concept के अनुसार प्रचालन निर्देश यानी ऑपरेटिंग इंस्ट्रक्शंस और आंकड़ा यानी डेटा जिनका प्रोसेसिंग में उपयोग हो रहा है उसे कंप्यूटर में स्टोर्ड होना चाहिए और आवश्यकता अनुसार प्रोग्राम के क्रियान्वयन यानी एग्जीक्यूशन के समय रूपांतरित होना चाहिए। एडजैक, जो एडजैक यानी एडजैक कंप्यूटर कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में, पहली बात तो आपसे पूछा जा सकता है कि एडजैक कंप्यूटर कहाँ निर्माण हुआ, तो आप बताओगे कि कैम्ब्रिज में हुआ, ठीक है, यानी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में विकसित किया गया था। जिसमें क्या खासियत थी, तो इसमें खासियत आपकी ये थी कि स्टोर्ड प्रोग्राम कॉन्सेप्ट समाहित था या कंप्यूटर सिस्टम या कंप्यूटर में निर्देश यानी इंस्ट्रक्शन के अनुक्रम यानी सीक्वेंस को स्टोर करने में सक्षम था और पहला कंप्यूटर प्रोग्राम के समतुल्य था। बात समझ में आ गई। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या, जो नई चीज़ आई वो क्या आई, स्टोरिंग की क्षमता आई। ठीक है, अब इसी के साथ में देखो ये जो आपका आ, उसके बाद में निर्माण हुआ किसका, यूनिवैक फर्स्ट का। अब ये क्या है, इसको बोला जाता है यूनिवैक में यू एन आई का मतलब होता है यूनिवर्सल। हियर यहाँ पे क्या, यूनिवैक में यू एन आई का मतलब हो गया यूनिवर्सल, ए का मतलब हो गया ऑटोमेटिक, है ना, ए का मतलब क्या हो गया आपका ऑटोमेटिक, और सी का मतलब क्या हो गया कंप्यूटर। तो यूनिवैक का मतलब हो गया यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर भी कहते हैं। सन उन्नीस सौ इक्यावन में व्यापारिक उपयोग के लिए उपलब्ध यह पहला कंप्यूटर था। इसमें इसमें कंप्यूटर की प्रथम पीढ़ी यानी फर्स्ट जनरेशन के गुण यानी कैरेक्टरिस्टिक समाहित थे। अब देखो ये आपका एक चार्ट के रूप में यहाँ पे बना दिया गया है, आप इसको जो है एकदम एज it is याद कर लेंगे। क्या कहा मैंने, याद कर लेंगे। ये ये जो आपका दिख रहा है ना चार्ट, ये ना ऐसा करना, सुनो मेरी बात, जो हम आपको रोज होमवर्क देते हैं ना, तो आज के होमवर्क में आपको, आपका होमवर्क में यही है काम क्या कि इसको आपको बना के दिखाना होगा हमको, ठीक है। आप हमारे Telegram पे भेज दीजिएगा, हम आपकी ये चीज़ ना चेक कर लेंगे। आ गई बात समझ में, ठीक। अब चलो इसको पढ़ा देते हैं तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। सुनो, आज हम आपको ना अभी ये चार्ट सिर्फ कंप्लीट कराएंगे और जो आपकी फर्स्ट जनरेशन से लेकर के जो आपके सिलेबस में है ऑलरेडी और जहाँ से क्वेश्चन बनता है, सो फर्स्ट जनरेशन से लेकर के फिफ्थ जनरेशन तक हम आपको जो कंप्लीट कराएंगे ना वो कल कंप्लीट कराएंगे, जिसमें कि आपको अंदर क्या मतलब कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। थोड़ा पढ़ो लेकिन ऐसा पढ़ो कि ठोस पढ़ो, ठीक। सबसे पहले देखो विकास, मतलब इधर कैसे कैसे चीज़ों का डेवलपमेंट हुआ, फिर किस किस ईयर में हुआ और उसमें ना इंपॉर्टेंट चीज़ें ऐसी क्या थी वो हम आपको बताते हैं, ठीक। तो इसी श्रृंखला में देखो सबसे पहले आपका एबेकस आया। एबेकस आपका 3000 से 2000 ईसा पूर्व, और ये क्या थी, प्रथम मशीनी कैलकुलेटर था। उसके बाद में फिर आया आपका पास्कल्स। पास्कल्स आपका 1645 में आया। ये पहली ऐसी मशीन थी जो जोड़ घटाव और गिनती करने में सक्षम था, ठीक है। उसके बाद में आपका आया क्या, कैलकुलेटर। पास्कल्स क्या था, पास्कल्स कैलकुलेटर था। उसके बाद में आया आपका जैकवार्ड वीविंग, बुनाई। ये कब आया, 1801 में आया, और बुनाई के पैटर्न को कंट्रोल करने के लिए धातु प्लेट पंच होल के साथ उपयोग किया जाता था। एक ऐसे होता था उसमें पता है छेद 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 होते थे, और अरे ऐसे समझ लो जैसे बहुत लोगों के गांव में आप लोगों ने शायद देखा होगा एक ऐसे पंखा होता है, पंखा देखा होगा ना, और उसमें बढ़िया फूल वूल वाली डिजाइन बनी होती। तो फूल वाली डिजाइन देखो जब लड़कियां बनाती हैं तो एक जाली का प्रयोग करती हैं। जाली देखो प्लास्टिक की एक जाली आती है ना वो वाला पंखा बनाने के लिए, जिसमें ऐसे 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 छेद होते हैं, फिर उसी में वो लोग धागा या ऊन से क्या करती हैं, बिनाई करती हैं, तब कहीं जा करके वो पंखा पूरा तैयार होता है। बोलो ऐसे होता है ना, जिसे आप बेना कहते हो हिंदी में, क्यों ये ये वाले पंखे को बेना ही तो बोला जाता है, बोलो, जिसमें तो जो ऐसा ही आपकी जाली होती है लगभग कुछ ऐसा ही होता था आपका क्या, पंच कार्ड, ठीक है। बस वो थोड़ा सा कंप्यूटराइज्ड होता था, इतना समझो आप। उसके बाद में क्या आया, बैबेज एनालिटिकल 1834 से लेकर के 1871 में प्रथम जनरल पर्पस कंप्यूटर बनाने की कोशिश की गई, परंतु बैबेज के जीवन काल में ये संभव नहीं हो सका। लेकिन फिर भी इन्होंने शुरुआत कर दी थी, इसलिए आपके फादर ऑफ कंप्यूटर किसको बोला गया, फटाफट से बताओ जरा कि फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है, बोलो।
फादर ऑफ कंप्यूटर आपके कौन है, फटाफट से बताओ, है ना। तो प्रथम बैबेज एनालिटिकल इंजन आपका ये हो गया। उसके बाद में हरमन टैबुलेटिंग क्या था, अट्ठारह सौ सत्तासी से लेकर के अट्ठारह सौ छियानवे के बीच में इसकी खोज हुई और इसमें डेटा को कार्ड में पंच करने तथा संग्रहित डेटा को सरणीकृत यानी टैबुलेट करने हेतु कूट और यंत्र का निर्माण किया गया था। हाँ वेरी गुड, जो बच्चे कह रहे हैं चार्ल्स बैबेज, उन सभी का एकदम सही हो जाएगा। हावर्ड आइकन मार्क वन जिसे आपने नाम दिया, अभी हमने आपको ऊपर यही चीज़ पढ़ाई सेम। ये कब से कब तक की बात है, तो उन्नीस सौ सैंतीस से लेकर के उन्नीस सौ चवालीस तक इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण हुआ। किसका? इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण हुआ। इसमें क्या होता था मैम, तो इसमें जिस क्या होता था, डेटा संग्रह के लिए पंच पेपर टेप का प्रयोग किया जाता था किया जाता था। जैसे अब आप लोग चिप का यूज करते हैं ना, चिप और क्या बोलते हो, बत्तीस जीबी चौंसठ जीबी स्टोरेज है, तो तब के डेटा को स्टोर करने के लिए पंच पेपर का प्रयोग किया जाता था। आई बात समझ में? उसके बाद में देखो आपका क्या है, इनियाक। अब इनियाक का फुल फॉर्म क्या है बताओ फटाफट से, अभी हमने ऊपर पढ़ाया था ना आपको इनियाक का फुल फॉर्म, फटाफट से बताओ चलो। तो इनियाक का आपका निर्माण कब हुआ, 1943 से लेकर के 1950 के बीच में। ये प्रथम संपूर्ण इलेक्ट्रॉनिक गणना यंत्र था जिसमें प्रोग्राम स्थायी रूप से समाहित था। उसके बाद में von Neumann stored program concept क्या रहा, 1945 से लेकर के उन्नीस सौ बावन के बीच में इसका हुआ। और इसमें जो मेन चीज़ थी, जो इंपॉर्टेंट आपको याद रखना था, वो क्या था कि कंप्यूटर के मेमोरी में निर्देश और डेटा यानी इंस्ट्रक्शन और डेटा स्टोर करने की अवधारणा का विकास हुआ। डेटा और निर्देश को बाइनरी में कटबद्ध करने की शुरुआत हुई। बात समझ में आ गई? बाइनरी अभी हमने आपको समझा दिया ना, बाइनरी मतलब क्या, एक ऐसी लैंग्वेज जो कंप्यूटर समझता है, यानी कि जीरो और वन वाली लैंग्वेज। कोई भी बात वो समझेगा ना कंप्यूटर, तो वो सिर्फ और सिर्फ किसमें समझेगा, बाइनरी में, अर्थात जीरो और वन की भाषा ही समझ में उसको आती है, मतलब जीरो वन जीरो ऐसे होता है। जैसे बाइनरी से अगर आपको कभी, अभी कन्वर्जन भी सिखा देंगे आपको, हेक्सा डेसिमल, डेसिमल, मतलब बाइनरी से डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल से बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करते हैं, है ना। तो अगर ये आपके उसमें होगा ना चैप्टर में, अगर आपके सिलेबस में, तो हम आपको वो भी करना सिखा देंगे, टेंशन नहीं लो बिल्कुल भी। उसके बाद में आपका क्या आया, बोलो, यूनिवैक आया। इसमें क्या हुआ, उन्नीस सौ इक्यावन से चौवन के बीच में आया, तो ये प्रथम कंप्यूटर था जो व्यवसायिक रूप से उपलब्ध था। ठीक, अब कल हम लोगों को क्या पढ़ना है, कंप्यूटर पीढ़ी पढ़ना है। जिन बच्चों के पास में थोड़ा बहुत भी अगर कहीं कंटेंट लिखा हो, है ना, या अगर मान लो किसी के पास बुक हो या कुछ भी हो, तो आराम से पढ़ लेना एक बार। तो जब कल हम समझाएंगे तो आपको एकदम रट जाएगा। अगर नहीं भी है तो बिल्कुल टेंशन नहीं लो, हम शुरुआत से पढ़ाएंगे तो आपको पूरी सब बातें समझ में आएंगी। ठीक है।
तो आज हम लोगों ने जितना ये सारी चीज़ें पढ़ ली हैं, अब ज़रा कुछ हम आपको फुल फॉर्म दे रहे हैं, फटाफट से याद कर लो मेरे साथ में। देखो आर ओ एम होता है रोम, रोम का मतलब क्या होता है, लिख लो अगर नहीं आता है तो रीड, अगर आता है तो फटाफट से यहीं लिख देना, अगर नहीं आता है तो फटाफट से स्क्रीनशॉट लेने रहना। रीड ओनली मेमोरी, क्या कहा मैंने, रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, रीड ओनली मेमोरी। इसी के साथ में लिख लो फटाफट से, रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म होता है आपका random access, A double C E S E, ठीक, access memory, random access memory. समझ में आई बात? अगर आपको आता है फुल फॉर्म तो फटाफट से लिख दो, नहीं आता है तो फटाफट से ऐसे लिख दो। उसके बाद में कल हमने आपको पढ़ाया था एक A L U, A L U का फुल फॉर्म क्या होता है, बोलो फटाफट से, arithmetical and logical unit, arithmetic and logical unit पढ़ाया था ना, लॉजिकल यूनिट हम जल्दी जल्दी लिख रहे हैं जिसमें आपको समझ में आ जाए, ठीक। उसके बाद में सी यू का फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है, सी यू का फुल फॉर्म होता है कंट्रोल यूनिट, क्या होता है, कंट्रोल यूनिट, ठीक है। सीपीयू का फुल फॉर्म आपका क्या होता है, central, C for central processing, P for processing, है ना, और U stands for unit, central processing unit. और एक बात सुनो, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर किसको कहा जाता है, क्या कहा मैंने, ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, तो कंप्यूटर का ब्रेन कौन होता है, सीपीयू ही होता है आपका ब्रेन ऑफ कंप्यूटर। आई बात समझ में? तो हमने आपको कुल मिला के वर्क क्या दिया है, तो वो चार्ट बनाने को दिया है। जैसा वो चार्ट बना है, एक तरफ आपके सारी चीज़ें लिखी हुई, विकास, एक तरफ वो विकास कब हुआ ये लिखा हुआ है, और फिर जब विकास हुआ तो उसमें न्यू न्यू क्या चीज़ें ऐड की गई हैं, ये सारा आपको इधर लिखना होगा, ठीक। तो अगर आप पूरा नहीं लिख पाते, वैसे इतना बड़ा है नहीं कि आप पूरा लिख ना पाओ, है ना, दिखाते हैं आपको हम, वो छोटू सा ही तो एकदम चार्ट है, देखो इतू सा ही तो है, बना लोगे ना, थोड़ी तो आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी, तो बना लेना, ठीक है। आ गई बात समझ में। इनियाक का फुल फॉर्म अभी हमने आपसे पूछा था ना, तो इनियाक का फुल फॉर्म क्या होता है, electronic numerical integrated and calculator, ठीक है। इतनी ये हो गई आपकी आज की क्लास। कल हम लोग जनरेशन पढ़ेंगे, सो आराम से बहुत एकदम खा पी करके बैठना और बहुत दिमाग खोल करके, क्योंकि जनरेशन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं ना सिर्फ आपके D.El.Ed में, अपितु आप आगे भी जब कंपटीशन की तैयारी करेंगे, मतलब जनरेशन में आपको एक बस एक छोटा सा रिव्यू दे देते हैं हम, ये पढ़ना होगा कि पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर कैसे हुआ। जैसे अब देखो पहले क्या हुआ था, अब मैं एक छोटा सा अभी एग्जांपल दे दें अगर आपको, मोबाइल के दुनिया में आ जाओ अगर आप, तो पहले कीपैड, कीपैड वाला फ़ोन आया, फिर टच वाला फ़ोन आया, तो उसमें देखो एक पेंसिल मिलती थी, फिर फिंगर वाले टच वाले फ़ोन आए। पहले कुछ फ़ोन में क्या होता था, बैक कैमरा ही होता था, फिर सेल्फी कैमरा यानी फ्रंट कैमरा भी आ गया। अब क्या होता है देखो फोल्डिंग भी फ़ोन आ गए, बीच से स्क्रीन के साथ फोल्ड कर लो आप, है ना, तो कितनी न्यू न्यू चीज़ें दिन पर दिन आती चली जा रही हैं और अभी इसके बाद में पता नहीं कौन कौन सी चीज़ें आ जाएँ। सो एकदम सेम वैसे ही आपको कंप्यूटर में पढ़ना है कि पहले क्या कैसे था होता था कंप्यूटर, अब कैसे होता है, फिर कैसे था हुआ, और फाइनली अब जो देखो कंप्यूटर क्या आपके हाथ में चल रहा है एक तरीके से, क्या मोबाइल आपका है तो एक तरीके का छोटा सा कंप्यूटर ही है ना। सो ये थी एक छोटी सी जानकारी। बाकी कल जब हम लोग जनरेशन के बारे में पढ़ेंगे तो आपको वैक्यूम ट्यूब क्या होता है, प्रोसेसर क्या होता है, ये सब चीज़ें हम आपको समझाएंगे, ठीक है। डिजिटल कंप्यूटर, वो सब चीज़ें हम आपको बता देंगे, ठीक। तो ये थी हमारी एक छोटी सी जानकारी और यहीं से करेंगे हम अपने सेशन को एंड। एक बार फटाफट से आप लोग सेशन को लाइक कर दीजिएगा, जो बच्चे नए हैं वो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा और हमारे Telegram जुड़ चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जुड़ जाइएगा, ठीक है। सो यहीं से करेंगे सेशन को एंड। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in next class, okay.